आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सुन्दर सा बेविस स्वेटर का डिजार लेका आई हूँ तो देखिए टू कलर में बहुत ही प्यारा सा डिजाईन है जितना देखने में सुन्दर है बनाने में उतना ही आसा बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में आप डाली ये बहुत ही सुदर डिजाइन बन के आता है और इस डिजाइन को बनाने के लिए हम यहाँ पर six के multiple फंदे लेंगे जैसे पहले 6 गिनिएगा फिर से 6 फिर से 6 फिर से 6 फिर से 6 लास्ट में आपके दो फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए 6 के multiple design डलता है दो फंदे हम HD के लेंगे चार सलाईयों का design है जब भी आपने किसी project में border बनाने के बाद अगर फंदे बढ़ाने हैं तो आप फंदे सीधी तरब से बढ़ा लेजिएगा क्योंकि ये design wrong side से यानि back side से बनना शुरू होगा तो border बनाने के बाद सीधी तरब से आप फंदे बढ़ाईएगा back side से design को start करेंगे चार सलाईयों का design है और 8 सलाईयों में design cover हो जाता है बहुत ही प्यारा सा design है जितना देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है बच्चों के किसी भी project में आप इसको डाल सकते हैं मैंने ये two color में बनाया है अगर आप इसको बच्ची खुची बूल से जैसे multi color में बुनना चाहते हैं तो जैसे मैंने ये दो सलाईया औरेंज की बनाई है आप ऐसे ही अगली दो और कलर की फिर अलग कलर की ऐसे भी आप इसको बनाते हुए बना सकते हैं बहुत ही प्यारा सा design इस तरह से हमारा ये बन के आया है चलिए तो देखते हैं कि ये design कैसे बनाया गया है अगर आपको मेरा ये design पसंद आए वीडियो पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स गूरूप में शेर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए इसको बना शुरू करते हैं तो देखिए इस design को बनाने के लिए यहां पर मैंने ये 6 के multiple फंदे डाल के 18 और 2 फंदे प्लस किये हैं यानि मैंने यहां पर 20 फंदे डालने हैं फंदे डालने के बाद यह हमारी right side है और यह मेरी normal baby wool है और यहां पर मैंने 10 नंबर की slightly है अगर आप इसको normal baby wool जैसे गंगा, rabbit, ओस्वाल, वर्दमान ये baby wool होती है इनके अंदर अगर आप इसे बनाएंगे तो 10 नंबर की slightly use कीजिए और आप इसको बुनते हैं तीन तारवाली में तो आप यहां पर 9 नंबर की slightly use कीजिए तो फंदे डालने के बाद ये हमारी first row होगी जैसे border बनाएंगे तो सीधी तरप से एक सलाई को हम ऐसे ही बुन लेंगे ऐसे इसको सीधा सीधा बनाएंगे सभी फंदे सीधे सीधे बुनते हुए एक रोह हम बुन लेंगे तो ये border बनाने के बाद एक सलाई मैंने सीधी सीधी बुन ली अब आज ये रोंग साइड में अब देखे यहां से डिजाइन की रोंज श्टार्ट करेंगे और यही से ही हम अपना सेकेंड कलर जॉयंट करेंगे तो देखें है एक टी फंदा है इसको उतारेंगे फिर दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो आप देखिए यहां से अब हम अपना second color joint करेंगे तो दो फंदे हम यहां पर इस धागे को अंदर की तरफ दबाएंगे दो फंदे second color से बुनेंगे और फिर से दो फंदे दो फंदे white से बुनेंगे तो देखिए ह इस धिज को छोड़के इनहीं 6 फंदों को बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से दो फंदे white बनाएंगे फिर दो फंदे red के बनाएंगे एक दो फिर से दो फंदे white के बनाएंगे तो यहां से यहां तक यह हमारा second repeat कम्प्लीट हुआ फिर से नहीं को repeat करेंगे, तो फिर से दो फंदे white के बनाएंगे, और दो फंदे फिर से red के बनाएंगे, फिर से दो फंदे white के बनाएंगे, और ये edge टीछ है, इसको उल्टा बनाएंगे, तो ये first row बन के complete हुई, अब आ जाईए second row right side में, तो देखिए, जो फंदा जिस color का है, उसको उसी से बनाएंगे, इस फंदे को आप slip कीजिए, या बनाएंगे, ये आपकी अपनी मर्जी है, तो ये 3 फंदे, सीधे white से, फिर से ये 2 फंदे red से, एक, दो, फिर से ये बीच के 4 फंदे हैं, इनको white से, जो फंदा जिस color का है, उसको उसी color से second row में, right side से बुन लेंगे, बहुत ही easy design है, इसको beginners भी बुन लेंगे, जिसको थोड़ा सा भी उल्टा सीधा बुनना आता है, वो भी इस design को डाल लेंगे, तो white फंदे हैं, उनको white से बनाएंगे, और red फंदे हैं, जो उसको red से बनाएंगे, ये यहाँ से, सिर्फ चार सलाईयों का design हो, और बहुत ही easy design है, अब ये तीन फंदे, फिर से white के बनाएंगे, आपके project में जितने फंदे हों, आप इसी तरह से बुनते जाएगा, अब आजएए wrong side में, third row में, तो आप देखिए कैसे करेंगे, अब इस red कलर को नहीं लगाएंगे, white से ही बुनते जाएंगे, तो देखिए edge teach है, slip करेंगे, फिर से दो फंदे, उल्टे बनाएंगे, अब देखिए जो ये second कलर के फंदे हैं, इनको दो बार धागा घुमाते हुए ऐसे बनाएंगे, इस तरह से दो बार धागा घुमाएंगे और बुन लेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, अब फिर देखिए ये दो फंदे फिर से दो बार धागा भुमाएंगे फिर से तीन फंदे उल्टे तो ये तीसरी रो हमारी बनके कंप्लिट हुई अब आज ये राइट साइड फोर्थ रो में इस तरह से अब देखिए द्हान दीजिए अब यह एच्टिश फंदा है इसको सलिप की जिए यहां पर अब एक फंदा बनेगे इस तरह से अब देखिए जो यह फंदा है यहां पर इसको उतारेंगे तो फोर्थ रो एक फंदा स्लिप करेंगे अब देखिए इन दो फंदो को इस नीडल पे लेंगे और इस दो बार धागा गुमाए फंदे को ऐसे उतार देंगे इन फंदो को वापिस इसी नीडल में लेंगे इस तरह से और इस फंदे को ऐसे आगे की तरफ करेंगे ऐसे और इस फंदे को आप सीधा बनाएंगे फिर ये दो फंदे सीधे एक दो अब देखिए इस फंदे को फिर से ये जो दो फंदे हैं इसके साथ में इनको यहां से लेंगे और इस धागा गुमाई फंदे को खोल के ऐसे इस निडल पर लेंगे और इनको वापिस इस पर डालेंगे और इनको फिर से सीधा बनाएंगे ऐसे अब इसको बैग लूप से ऐसे बुन लेंगे तो इस तरह से डिजाइन डल जाएगा अब फिर देखिए फिर से ये दो फंदे लेंगे नीडल पे इसको ऐसे गिराएंगे नीचे इनको वापस इसी में लेंगे और इस गिराए हुए फंदे को आगे की तरफ डालेंगे ऐसे फिर इसको सीधा बनाएंगे फिर ये दो फंदे फिर से सीधे अब देखिए इस फंदे को फिर जो ये फंदा दो बाट धागा गुमाया हुआ है इसके साथ में दो फंदे इनको बैक से सलाई में डालेंगे इसको गिराके वापिस इसी में लेंगे और अब इन तीन फंदों को ऐसे सीधा बनाएंगे ये लूप वाले फंदे को भी सीधा बुनेंगे इस तरह से अब फिर ये दो फंदे वापिस इसी निडल पे लेंगे ऐसे और इसको गिराएंगे अब इन फंदों को इस नीडल पे लेके और इस फंदे को आगे की तरफ करेंगे अब ये तीन फंदे सीधे लूप वाला फंदा भी सीधा बनाएंगे और ये फंदे भी सीधे बुन लेंगे अब देखिए ये दो बार धागा गुमाया हुआ है आगे से दो फंदे ये बैक लूप से लेंगे इस तरह से इसको निकाल लेंगे ऐसे डाल लेंगे और ये तीन फंदे सीध है अब ये एज़ टीच है इसको भी सीधा बनाए तो ये चार सलाईयों का डिजाइन था अब देखिए अब की बार हमारी ये तीन डिजाइन डाले थे आगे हम ये सेंटर में डिजाइन डालेंगे यहां पर जो ये दो फंदे हैं जो ये लूप वाले फंदे हैं इनके उपर अब हमारा रेड गलर आएगा जो यह लूप के फंदे हैं, तो आप देखें किस तरह से करेंगे, बैक साइड से फिर से हम डिजाइन अरजैस्ट करेंगे, तो देखें यहां से ध्यान दीजियेगा आप जो यह दो फंदे हैं, यहां पर, इससे आगे हमारे 2, 4 और 6, 6 फंदे हैं, इन 6 फंदों को हम उल्ट बनाएंगे, एक, दो, तेल, अगर आप यहाँ पे हाफ डिजाइन डालना चाहते हैं, तो यहाँ पे हाफ डिजाइन आपका डल जाएगा, और ऐसे सीधा बुनना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे सीधा भी बुन सकते हैं, तो यह छै फंदे हम उल्टे-उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तेल, चार, पाँच, और छै, अब देखिए जो यह दो फंदे यह लूप वाले हैं, इनके उपर हम डिजाइन डालेंगे, तो यहाँ पर दो फंदे बनाएंगे रेड से, फिर से, यह चार फंदे छोड़के यहां से repeat pattern start है दो फंदे white, दो red, दो white अब इसी को फिर से यहां से आगे है जो चार फंदे छोड़के यह design है इसको फिर से repeat करेंगे तो दो फंदे फिर से white के दो फंदे फिर से red के दो फंदे फिर से white के आगे के चार फंदे फिर उल्टे तो दोबारा से डिजाइन ये स्टार्ट हो चुका है हमारा चार सलायों का डिजाइन है और आठ सलायों में ये डिजाइन कवर हो जाएगा अब देखेए इस तरह से आ जाएगा अब फिर से जो फंदा जिस कलर का है उसको उसी कलर से बनाएंगे तो वाइट वाले फंदे हैं जो वाइट से बनेंगे दो, तेन, चार, पाँच, छे अब फिर ये रेड के हैं तो इनको रेड से बनाएंगे अब फिर से वाइट के हैं इनको वाइट से बनेंगे एक, दो, तेन, चार, फिर से रेड से बनाएंगे एक, दो, फिर से आगे के वाइट से बनेंगे एक, दो, तेन, चार, पाँच, छे अब आजए ये डिजाइन की 6 सलाइया बन चुकी है 17 सलाइ में तो 17 सलाइ को फिर से ऐसे ही करेंगे जैसे हमने 3 ड्रो बनाई थी इसको वाइट बुनते जाएंगे रेड कलर को यहीं पर छोड़ देंगे अब देखे जो रेड के फंदे है दो बार धागा गुमाएंगे बनाएंगे इस तरह से फिर से ये फंदे सिंगल बुनेंगे फिर से ये फंदे दो बार धागा गुमाएंगे बनाएंगे अब आगे के फंदे फिर से उल्टे अब आज़े ये राइट साइड में आठ में इस रो में डिजाइन कम्पलिट हो जाएगा तो देखिए अब यहाँ पर हमारे पास 6 फंदे तो हम 4 फंदे स्टार्टिंग के बुनेंगे और ये 2 फंदे अंदर की तरफ करेंगे तो देखिए पहले 4 फंदे बुनेंगे स्लिप करेंगे 2, 3 और 4 अब जो साथ में डबल दागा गुमाया है इसके पास में 2 फंदे है इनको निडल में लेंगे ऐसे और इसको गिराएंगे इसका धागा खोलेंगे इनको वापिस इसी में लेंगे इसको आगे की तरफ करेंगे ऐसे डालेंगे और अब ये 3 फंदे सीधे एक दो तीन अब फिर देखिए ये धागा गुमाया हुआ है दो फंदे यहां से लेंगे अंदर की तरफ करेंगे ऐसे इसको निकाल लेंगे वापिस इसी निडल में डालेंगे और ये तीन फंदे फिर से सीधे अब फिर से ये फंदे इस निडल में लेंगे इसको गिराएंगे जैसे हमने थर्ड रो बनाई थी सेम ऐसे ही फोर्थ रो बनाई थी सेम ऐसे ही बनाएंगे दो तेल अब फिर देखिए यहां से इसको बैक से दो फंदे लेंगे इसको निकाल लेंगे इसमें डाल लेंगे और दो फंदे वापिस इस निडल में लेके इन तीनों फंदों को सीधा बुनेंगे अब लास्ट के चार फंदे फिर से सीधे तो यह डिजाइन की आठमी सलाई हमारी कंपलिट होई और डिजाइन भी हमारा कंपलिट हो चुका है इस तरह से डिजाइन ये बनके आएगा अब फिर से जो फर्स्ट रो बनाई थी वही रो बनाएंगे तो देखिए एक बार मैं आपको फिर से स्टार्ट करके दिखा देती हूँ ताकि बुन्ने में प्रोग्लम नहीं होई एक फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे वाइट फिर से दो फंदे रेड के एक दो फिर से दो फंदे वाइट के तो देखिए एच टिच को छोड़ के इनहीं को फिर से रिपीट करेंगे तो दो फंदे फिर से वाइट दो फंदे फिर से रेड के एक दो फिर से दो फंदे वाइट के तो ये second repeat complete हुआ अब फिर third repeat करेंगे तो फिर से दो फंदे वाइट फिर से दो फंदे रेड के ऐसे और फिर से दो वाइट के तो ये तीन repeat complete हुए ये तीसरा फंदा दो फंदे रेड के और फिर ये वाइट के एज टिछ है इसको भी उल्टा बनाएंगे तो ये दुबारा से डिजाइन को मैंने आपको स्टार्ट करके दिखा दिया इस तरह से हमारा ये डिजाइन बनेगा तो जब आप बार बार इनी ही आर्ट स्लाइओं को रिपीट करेंगे तो आपका भी इसी तरह से बहुत ही प्यारा सा और सुन्दर सा ये डिजाइन बन जाएगा अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हूँ मेरा पताने का तरीका पसंद आया हूँ